यो वाट्स अप गाईज कैसा आप सो लोग मैं आप मैं निकिल सनी और आप देखने है टेक्नो की यूटूब चैनल तो आज की इस वीडियो में मैं आपको तमगा की आप अपनी यूटूब वीडियो के जो टाइटल होता है उसके उपर हैस्टेग कैसे लगा सकते हैं आपने कई यूटूबर को देखा होगा उनकी वीडियो पर जो टाइटल होता है उसके उपर हैस्टेग लगा होता है तो वो आप अपनी वीडियो में कैसे लगा सकते हैं कैसे उसको सही तरीके से सैट कर सकते हैं और ये क्यों लगाया जाता है तो ये सब जानने के लिए आप कुछ सब्सक्राब नहीं कर रखा तो सब्सक्राब कर दीजिए और बैल आइकन को प्रैस कर दीजिए तो सबसे पहले सीखते हैं कि कम्पुटर में कैसे लगाते हैं अगर आपको हैस्टेग कम्पुटर में लगाना है तो कम्पुटर में लगाने के लिए आपको सबसे पहले अपने YouTube चैनल ओपन करना होगा YouTube चैनल ओपन करने के बाद आपको YouTube स्टूडियो में चले जाना है अब YouTube स्टूडियो कैसे ओन करते हैं कम्पिटर में आपको अपने चैनल के लोगो उपर साइड क्लिक करना होगा उस पर क्लिक करने के बाद आपको YouTube Studio का option मिल जाएगा आप वहाँ पर जा सकते हैं तो वहाँ पर जाने के बाद आपको वीडियो में चले जाना है वीडियो में जाने के बाद आपको वीडियो स्लैक करने है जिसके टाइटल पर आपको हैस्टेग लगाने है तो उस वीडियो को स्लैक करने के बाद आपको एड़ेट पर टिक कर देना होगा एड़ेट पर टिक करने के बाद आपको डिस्क्रिप्शन में चले जाना है जो आप डिस्क्रिप्शन लिखते हैं वीडियो का उस वाले सेक्शन में चले जाना है और आपको कहीं पर भी जो आप hashtag लगाना चाते हैं वो hashtag लगा दीजिए तो उन hashtag को लगाने के बाद आपको एक काम करना है आपका hashtag तभी काम करेगा तभी आपके title के उपर आएगा जब आप अपनी वीडियो की location को off कर देंगे तो वीडियो की location को आप off कर दीजिए नीचे आपको वीडियो की location दी जाएगी आप जब भी वीडियो अपलोड करते हैं तो आप अपनी वीडियो की location डालते हैं तो उसको डालना बंद कर दीजिए तब आपका hashtag आपके title के उपर आने लग जाएगा तो ये तो हो गई computer की तो अब चलते हैं mobile की screen की तरफ तो mobile में कैसे लगाते हैं mobile में आपको एक app डाउनलोड करना होगा जिसका नाम है YouTube Studio आप Play Store पर आपको वो app मिल जाएगा आप जाकर डाउनलोड कर लिजी तो डाउनलोड करने के बाद आपको app open करना है और उपर 3 dot डिखेंगे आपको उस पर चले जाना है उस पर जाने के बाद वहाँ पर भी आपको वीडियोस की section में जाना है वीडियोस में जाने के बाद आपको वीडियोस लाइक करने है जिस पर आपको hashtag लगाने हैं उस पर जाने के बाद आपको वही same process है edit पर टिक करना है और description में hashtag लगा दीजिए और अपनी वीडियो की location को off कर दीजिए तो ये सब करने के बाद आप देखेंगे कि आपकी वीडियो के उपर वीडियो के title के उपर hashtag लग जाएगा तो ये hashtag किस काम आते हैं अब ये जान लेते हैं जब आप Facebook या फिर Instagram पर कुछ भी search करते हैं तो आपने देखा होगा आप hashtag लगागर ज़्यादतर search करते हैं तो YouTube पर भी future में hashtag लगागर search होने का feature आने वाला है तो अगर आप hashtag लगा देंगे अभी से ही अपनी वीडियो में तो अगर ये feature आज आएगा तो आपकी वीडियो कोई search करेगा hashtag लगागर तो आपकी वीडियो उसमें आज आएगी अगर आपकी वीडियो में hashtag set नहीं है तो आपकी वीडियो उस hashtag में आएगी ही नहीं तो इसलिए ये जरूरी है फ्यूचर में अगर कभी hashtag का use होगा यूटुब पर तो आपकी वीडियो वहाँ पर आ जाएगी तो आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए चानल को सब्सक्राब निकर रखा तो सब्सक्राब कर दीजिए और बाल आइकन को प्रैस कर दीजिए अगर आपको हैस्टेक लगाने में कोई दिक्कत आए तो आप comment box में comment कर दीजिए